के साथ मैं हूँ सभी नातामंग देशनों कचा चिठा केस स्पेशल एडिशन की शुरुआत आज की सबसे बड़ी इंटरनाशनल खबर के साथ खबर यह है कि इसरेल और इरान में ठंग गई वजह बना परमाणू हत्यार और इसरेल के प्रधान मंतरी बेनियामिन नेतन याहू का एक धंकी भरा वयान वो भी संयुत राष्ट महासभा के सबसे बड़े मंच से नेतन याहू ने वानिंग दी यह धंकी दी कि जब तक वो प्रधान मंतरी हैं इरान को परमाणू बंसे दूर रखने के लिए इसरेल अपनी पूरी ताकत जोंग देगा बस फिर क्या था इरान ने भी करारा आपदे डाला ये तीन वीडियो तो बस बानगी हैं इरान इसराइल में खौफ भणने के लिए ऐसे कैई वीडियो रिलीज कर दोता है ये वीडियो इसराइल के लिए किसी चिताबनी से कम नहीं इरान ने इसराइल को खुली थमकी दे रखी है अगर उसने इरान के परमानू ठिकानों की तरफ देखा तो उसके शहर तेलवीब को तभा कर दिया जाएगा इरान के मीडिया की तरफ से जारी किये गई ये वीडियो एक बार फिर ट्रेंड कर रहा है वीडियो में दिखाये गया है कि कैसे इरान के मिसाइलों ने मोचा समाल रखा है इरान की मीडिया के मुताबिक इन मिसाइलों के निशाने पर इसराइल का तेलवीब शहर था कहा गया कि अगर इरान के परमाणू ठिकानों पर हमला हुआ तो इसराइल का शहर तेलवीब मल्वे में बदल जाएगा इसराइल को धमकी दी गई है कि उसके हमला करने वाले विमानों को उतरने के लिए जमीन तक नहीं बचेगी यानि अगर वो हमले के बाद बचकर लॉट भी गए तो इसराइल में लैंड नहीं कर पाएंगे इरान इसराइल की बरसों पुरानी दुश्मनी बहुत ही खतरनाक मुकाम पर पहुँच गई है वज़ा बना है इसराइल के प्रधान मंत्री बेंजमिन नेतन्याहू का संयुक्त राश्क महासबा के मन से इरान को दी गई सीधी धमकी इरान को दी गई सीधी धमकी इसराइल अपनी पूरी ताकत लगा देगा इसराइल की सैनने शक्ती दुनिया से चिपी नहीं इसराइल हर ओर दुश्मनों से घिरा हुआ है फिर भी किसी की हिम्मत नहीं है कि उससे सीधा पंगा ले सके इसके पीछे इसराइल की ताकत वर सेना है इसराइल के घातक हतियार है इसराइल के परमानू हत्यार है लेकिन इसराइल अर्से से अपने परमानू हत्यारों पर घुल कर बोलने से बचता आया है लेकिन खूफिया रिपोर्ट बताती है कि इसराइल 1950 से गुपत रूप से परमानू हत्यार बनाने में लगा था दुनिया से छिपकर परमाणू बम बनाने में लगा था 29 साल बाद उसे तब काम्यावी मिली जब 22 सितंबर 1989 को रहसे में परमाणू परिक्षन किया दावा तो ये भी किया जाता है कि इसराइल में परमाणू मिसाइलों के लिए ऐसे साइलो बने हुए है जहां परमाणू मिसाइलों को लगाया गया है इन साइलों की गहराई करीब 170 फीट है साइलों का भूमिगत परिसर तीन हिस्सों में बटा है पहले हिस्से में मुख्य साइलो है जो मिसाइल का लांच पैड है यहीं परमाणू बम से लैस, मिसाइले भी रखी जाएंगी दूसरा हिस्सा मास्टर कंट्रोल डूम होता है जहां मिसाइल लॉंच का बटन होगा तीसरे हिस्से में मिसाइल सेंटर में काम करने वालों के एक वार्टर बने है इसमें पानी, बिजली और सीविट सिस्टम है पूरे भूमिगत परिसर को परमाणू हमले का सामना करने के लिए भी डिजाइन किया गया है दावे के मताबिक आज की तारीख में इसराइल के शान्तरिगिस्तान में निगेव परमाणू रिसर्च सेंटर है जहां ताकतवर हतियार बनाने का काम किया जाता है स्टॉक होम इंटरनाशनल पीस रिसर्च इस्टिट्यूट के मताबिक इसराइल के पास करीब 90 परमाणू हतियारों का जखीरा है लेकिन इसराइल ने कभी भी खुद को परमाणू हतियारों से संपन देश नहीं बताया है यही वज़ा है कि संयुक्त राष्ट में प्रधान मंत्री नेतन याहू के परमाणू धमकी वाले बयान को उनके ही कार्याले में तुरंत वापस ले लिया नेतन याहू के दफ्तर से एक बयान जारी कर सफाई दी गई है जिसमें कहा गया है कि तैयार भाषण में परमाणू खत्रे की बजाए सेन ने खत्रा लिखा हुआ था और प्रधान मंत्री भाषण के मूल पार्ट पर कायम है वहीं दावा किया जा रहा है कि इरान परमाणू बम बनाने के काफी करीब पहुँच गया है इरान ने परमाणू कारिकरम को लेकर युएन की संस्था IAEA यानी International Atomic Energy Agency की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि इरान ने युरेनियम की एक बड़ी खेप को इखटा कर लिया है दावे के मुताबिक इरान ने युरेनियम का जो जखीरा जमा किया है उसे इतना संवर्दित कर लिया है जिसके आधार पर कहा जा सकता है कि इरान परमाणू बम बनाने के खरीब पहुँच गया है पर्मानु बम बनाने के लिए 90 प्रतिशत समवर्दित यूरेनियम की जरूरत होती है और IAEA के मतावे एरान 83.7 फीसिती समवर्दित यूरेनियम हासिल कर चुका है यानि वो आटम बम बनाने के बेहत करीब पहुँच गया है IAEA की रिपोर्ट के मताविक 2015 में हुए पर्मानु समझोते के बाद इरान के यूरेनियम का भंडार कैई गुना बढ़तुका है हाला कि उस डील में इरान के यूरेनियम के भंडार की लिमिट तै की गई थी IAEA की रिपोर्ट में एदावा किया गया है कि 15 मई 2022 तक इरान का कुल यूरेनियम 3809 किलो तक पाया गया जो कि अमेरिका समयत कुछ पश्चिमी देशों के साथ हुए इरान की पर्मानु डील में तै की गई सीमा से 18 गुना से भी ज्यादा है हालकि अब तक इरान इस रिपोर्ट को नकारता रहा है लेकिन इसराइल से मिली धमकी के बाद वो भड़का हुआ है इसमें कोई शक नहीं है कि पश्चिमेश्या में इसराइल और इरान एक दूसरे के सबसे बड़े दुश्मन है दोनों ही हमेशा एक दूसरे को मिटाने की धमकिया देते है हाल ही में इरान एक खास परेट कर दुश्मनों को अपनी ताकत दिखा चुका है इरान ने हाल ही में अपनी एक नई मिसाइल का टेस्ट करके बता दिया कि वो इसराइल को मिट्टी में मिला सकता है इससे आप एरान के तेवर को समझ सकते हैं ये एरान की नई मिसाइल खुर्रम शहर 4 है जो टेकनॉलिजी की मामले में एरान की बहुत ही खतरनाक मिसाइल मानी जा रही है खुर्रम शहर 4 के मिसाइल के रेंज 2000 किलो मीटर है और ये 1500 किलो तक का वार हैड ले जा सकती है खुर्रम शहर 4 इतनी सटीक है कि मिसाइल अपने टारगेट के 30 मीटर के दायरे में गिरती है 13 मीटर लंबी इस मिसाइल को लाँचिंग के दौरान ही खत्म किया जा सकता है क्योंकि जब ये अपने टारगेट की तरफ बढ़ती है यानि टर्मिनल स्टेज में इस मिसाइल के रफतार करीब 20,000 किलो मीटर पती घंटा होती है इसराइल के किसी भी मिसाइल डिफेंस के लिए इसे रोकना आसान नहीं होगा इरान के राज़पती इबराहिम रईईसी ने इस मिसाइल के साथ अपना बहुत खास वीडियो भी शूट कराया है मिसाइल के बाद अब इरान के इस खास ड्रोन को देख लीजे जो इसराइल के लिए किसी मुसीबत से कम नहीं है हाल ही में इस ड्रोन को लाँच करके इरान ने अमेरिका और इसराइल को बहुत बड़ी बॉर्णिंग दी है सवाल है आगर इस नए ड्रोन को लेकर इरान का आत्मिश्वास इतना क्यों बढ़ गया है आगे बढ़ने से पहले इसका जवाब जान लीजिए ये ड्रोन गाइड़ बं से लेस है ये ड्रोन अंटी टैंक गाइड़ मिसाइल से लेस है इस ड्रोन का नाम है मुहाज़र 10 और यही ड्रोन पूरी दुनिया को दिखा कर इरान ने दो देशों को बहुत ही खतरनाक चुनाती दे दी है एक है अमेरिका और दूसरा है इसराइड दोनों ही इरान के कट्टर दुश्मन माने जाते हैं इरान के डिफेंस शो में मुझाहिट 10 को जब दुनिया के सामने लाया गया तो इसकी तुलना अमेरिका के MQ-9 ड्रोन से की जाने लगी MQ-9 जिसे प्रिडेटर बी ड्रोन भी कहा जाता है ये वो ड्रोन है जिससे अमेरिका ने अफगानिस्तान और पश्ची मेशिया में अपने बड़े बड़े टागेट को खत्म किया है इसमें अलकायदा का चीफ अल्जवाहिरी भी शामिल था लेकिन अब इसी ट्रोन की नफल बनाकर एरान अमेरिका को चैलेंज कर रहा है और इसी बात को लेकर अमेरिका और इस्वेल घबराय हुए है अगर आप दूरी देखेंगे तो देखेंगे मातरा 1800 किलोमीटर है और इसकी रेंज की अगर बात की जाए तो वो 2000 किलोमीटर की है यानि क्योंकि इसी ड्रोन के साथ इरान का पहला टार्गेट बनेंगे अमारिका और इस्वेल और इस्वेल अपने साथ लेकर उर सकता है और यही वज़ा है कि इस्वेल और अमारिका लगातार घबराय हुए है इरान के ड्रोन की रेंज परती जा रही है और अब इनकी जद में पश्चिमेशिया के वो इलाके भी आ रहे हैं जहां अमेरिका के एड्डे हैं और वो इस ड्रोन को लेकर काफी बॉखलाए हुए है इरान की ऐसी ही ड्रोन पावर को काउंटर करने के लिए इसराइल अब लगातार अपने आईरन डोम जैसे मशूर एयर डिफेंस सिस्टम को अपग्रेड करने पर मजबूर हो गया है लेकिन संयुक्त राष्ट महासभा के मंच से एरान को धमकी दे कर नेतन याहु ने खाड़ी के एक हिस्से को खौला दिया है अजाली एरवेस जहां की तैयारी देखकर पाकिस्तान और चीन बहुत परेशान हो गए है यह खामोश शिकारी है यह घात लगाता है दुश्मन पर लगातार नजर रखता है और जब हमले का वक्त आता है तो यह चूपता बिलकुल नहीं है यह भारतिये नौसेना का MQ-9B Predator Drone इसे Sea Guardian भी कहा जाता है यह पहली बार है जब नौसेना ने अपनी इस ताकत के तस्वीर दुनिया को दिखाई है यह ड्रोन हजारों मीटर की उचाई से सरहदों की निगरानी करता है और अब बहुत जल दुश्मन की पंडूबी को डुबोने में काम आएगा नौसेना में तीन साल उपरेट करने के बाद यह ड्रोन 13,000 घंटे के मिशन पूरे कर चुका है भारत ने अमेरिका से ऐसे दो ड्रोन लीज पर लिये थे और अब यह ड्रोन हिन महासागर की 24 घंटे निगरानी कर रहे हैं इसको शिकारी क्यों कहा जाता है इसे घात लगा कर हमला करने वाला शेर क्यों कहा जा रहा है इसे भारती सेना की सबसे नई और सबसे आधनी ताकत क्यों कहा जा रहा है इसके लिए देखी राजाली एर्बेस से ये रिपोर्ट जहां ये प्रिडेटर ड्रोन तैनात है यहां से ये हजारों किलोमेटर तक समंदर यानि हिन महासागर पर निगाह रखते हैं इन ड्रोन का खौब अमेरिका के दुश्मनों में बहुत ज्यादा रहा है पाकिस्तान से लेकर अफगानिस्तान और यमन तक अमेरिका ने अपने कई दुश्मन इसी ड्रोन से निप्टाएं हैं अब ये ड्रोन भारत के पास भी है इसका अटैक वर्जन भी भारत जल्द ही अमेरिका से खरीदने वाला है रिपोर्ट के मताबिक भारत अमेरिका से 31 EMPQ-9B ड्रोन खरीदेगा इसमें 15 ड्रोन भारतिये नौसेना के लिए होंगे इसमें 8 ड्रोन एर पोर्स के लिए होंगे और आठी ड्रोन आर्मी यानि थल सेना अपरेट करेंगे। ये ड्रोन गाइड़ मिजाईल और लेजर बम से लैस होंगे। और निकरानी के साथ दुश्मन पर हमला भी करेंगे। जब से भारत और अमेरिका के बीच MQ-9B के अटाक वर्जन को लेकर बात हुई, दो देश बहुत ज्यादा घबराये हुए हैं। जाहिर है इनका नाम है पाकिस्तान और चीन। इन दोनों मुलकों में MQ-9B ज्रून की ताकत पर बहस हो रही है। इससे बचने की तरकीब खोजी जा रही है। युद के हालात में ये ड्रून एलेसी के बार P.O.K. में भी अटाक करेगा। ये ड्रून एलेसी के बास चीन के अड़ों को भी नहीं बक्षेगा। और समंदर में ये चीन और पाकिस्तान के जंगी जहाजों और पंडुपियों पर हमले का पूरा माहौल तयार कर ये ड्रून अभी तमिलनाडू के राजाली एर बेस पर तैनाप किये गए हैं। आर्मी और एर फोर्स के पास आने के बाद इन ड्रून्स को उत्तर भारत और बाकी हिस्सों में भी तैनाप किया जाएगा। ये ड्रून हजारों किलोमिटर की रेंज में आपरेट कर सकते है और सबसे खास बात अगर मिशन नाकाम होता है तो कंट्रोल रूम से इसे ऑपरेट कर रहा पाइलेट पूरी तरह सुरक्षित रहेगा। इसकर सकता है एक बड़ी तबाही मचा सकता है यानि 15,000 मीटर तक ये पहुंच सकता है और ये 2000 किलो तक के बम और मिसाइल भी रजा सकता है इसमें आंटी टैंक मिसाइल है और लेजर गाइड़ बम भी इसमें शामिल है ये ड्रोन 450 किलोमीटर प्रतिगंटे की रफतार से होगा तो रफतार और जादा तेज होगी यानि देखिये कितना खतरनाक हो सकता है और यही बात इसको और जादा बेहद खाँ बनाती है इसमें हाई-डेफिनेशन क्यामरा भी लगा हुआ है जो जमीन हो या फिर समंदर की सटा है उसकी नगरानी आराम से कर सकता है और जो पंडूबियों को ट्राक कर सके नौसेना के लिए जो MQ-9B ड्रोन है उसमें जल्द ही सोनार वाला सिस्टम लगाया जाएगा जिससे ये ड्रोन समंदर की सताख के नीचे पंडूबियों को भी ट्राक करेगा जब दुश्मन की पंडूबिय हिन महासागर में भारत के इलाके के आसपास भी मंडराने की कोशिश करेगी तो ये ड्रोन उसका पता बहुत आराम से लगा लेगा इसके लिए इस ड्रोन में सोनो बॉय वाला सिस्टम लगा होगा जो समंदर में सोनो बॉय लाँच करेगा ये सोनो बॉय पंडूबियों के सोनार सिगनेचर यानि उसके आवाज को ट्राक करके कमांड सेंटर तक जानकारी पहुँचाएंगे और फिर नस्दी की जंगी जहाजों या फिर पी एटाई जैसे टोही विमानों से टॉर्पिडों लॉंच किया जाएगा ऐसे ही दुश्मन का काम तमाम हुजाएगा अस प्रिविश्य मेंचिन अर्क्राफ इस माक्स अल्टिटूट अटिटूट अन एंडूरेंस अफ थर्टी प्लस आर्स अब सूच रहे होंगे कि कमरों को सैनिताईज किया जा सकता है घरों को सेनिटाइज किया जा सकता है एक महले को सेनिटाइज किया जा सकता है लेकिन समंदर कैसे सेनिटाइज होगा वो भी चीन से इसे समझने के लिए इस मैप पर जरा गौर कीजिएगा ये दक्षिन चीन सागर है और इसके दक्षिंट से एक रास्ता पहुँचता है बंगाल की खाडी यानि हिन महासागर अगर चीन की नौसेना भारत पर अटैक करना चाहेगी तो वो इसी रास्ते का इस्तमाल करेगी जिसे मलक्का स्ट्रेट कहा जाता है ये करीब 1000 किलोमेटर लेकिन महज 200 मीटर तक गहर समुद्री गलियारा है ट्रेड रूट की वजह से ये चीन की लाइफ लाइन भी कहा जाता है लेकिन इसके एकजिट पॉइंट यानि जहां से गलियारा हिन महासागर में खुलता है वहां भारती नौसेना का बहुत बड़ा पहरा हमेशा लगा रहता है भारत को चीन को यही से बताएंगे जिसे आप बहुत आसानी से समझ जाएंगे कि चीन की नौसेना अगर भारत की तरफ इस कलियारे में घुस भी गई तो जिन्दा वापस नहीं लोटेगी फिर चाहे क्योंना चीन साड़हे तीन सो जंगी जहाजों की नेवी बन चुका हो और आप तीन कैरियर वाली निवी बनने के लिए पूरी तरह तायार है लेकिन वो अब भी अपने कैरियर बेटल ग्रूप हिन महा सागर में लाने की गलती नहीं करेगा इसकी बड़ी वज़ा भारत की निगरानी ख्रमता है जो MQ-9B ज्रून से कई गुना बढ़ गई है सवाल है कि क्या चीन अपने कैरियर बेटल ग्रूप लेकर भारत के इलाखे में दाखिल होने की हिम्मत करेगा इसे समझने के लिए आपको भारत की कैरियर वार्टेयर की तैयारी और उसके कुछ चुनिंदा हत्यारों पर नज़र डालनी होगी ये हत्यार समंदर की सतेह पर भी होंगे ये हत्यार आसमान में भी होंगे और ये हत्यार समंदर की गहराई में भी ऑपरेट करेंगे लेकिन दिखाई नहीं देंगे चीन को दूर रखने के लिए डेटरेंट को लागू करने में तीन फैक्टर बड़ा काम करेंगे पहला जियोग्राफिक चीन की नेवल पावर दक्षिन चीन सागर तक महदूत रह जाती है हिन महासागर में पहुँचने के लिए उसके सामने मलक्का स्ट्रेट जैसा टोल प्लाजा खड़ा है चीन का इसे क्रॉस करना भारत के रिए रेड लाइन होगा दूसरा भारत की A2AD वाली स्ट्राटिजी जो चीन दक्षिन चीन सागर में अपनाता है यानि हिन महासागर भारत का इलाका है और यहां भारत ये नौसेना का तायरा काफी बड़ा है A2AD का मतलब है Anti-Access Area Deny नौसेना में इसे एक इलाके को इस तरह सेनिटाइज करना कहते हैं कि दूसरी नेवी इसमें दाखिल न हो पाए और ये स्ट्राटेजी तीसरे फैक्टर की मदद से तयार की जाती है तीसरा फैक्टर है भारत के फोर्स मल्टिप्लायर भारत के पास ब्रमोस से लेस सुखोई विमान है हर्पून मिसाइल से लेस पी-एटाई जैसी सम्मरीन हंटर विमान है कैनिडा के लिए खालिस्तान का खेल अब उसके लिए आग साबित हो रहा है जो कैनिडा भारत के एजिंटों पर आतंकी हरदीब सिंग निजर के हथ्या पर कारोप लगा रहा है अब वही कैनिडा खालिस्तानियों के ख़दर से खौफ में आ गया है दावा ये किया जा रहा है कि भारत ने खालिस्तान के मुद्दे पर कैनेडा को जुकने के लिए मजबूर कर दिया जुकेगा कैनेडा जुकाने वाला आ गया ये आज का कैनेडा है जो पाकिस्तान की खुप्या एजेंसी आईएसाई की इशारे पर खालिस्तानी आग से खेल रहा है ये आज का कैनेडा है जो भारत को खालिस्तानी आग में जलाने की साज़ेश रच रहा है कैनडा में भारत का तेरंगा जंडा जलाया जा रहा है ये आज का कैनडा है जहां भारत के दूतावासों को घेरा जा रहा है हिंदूओं को कैनडा छोड़ने की धंकियां दी जा रही है खालिस्तानी आतंके हरदीप सिंग मिजजर की हत्या पर घड़ियाली आंसु बहाने वाले ये कैनडा के वही प्रधान मंतरी जस्टिन टूडू है जो प्रधान मंतरी की कुर्सी से च्पके रहने के लिए खालिस्तानी आतंकियों को खुदा मानने लगे है between agents of the government of India and the killing of a Canadian citizen, Hardeep Singh Nijjar. खालिस्तान को हथियार बना कर कैनेडा ने बहुत बड़ी गलती कर दी है. खालिस्तान के नाम पर मुठ्धी भर सिर्फिरों के चक्कर में टूडो ने अपनी मिट्टी पलीत करा ली है. जस्तिन टूडो का खालिस्तानी खेब अब पाकिस्तानी साज़ेश से जुड़ता जा रहा है. खबर तो यहां तक आने लगी है कि पाकिस्तानी खुप्या एजनसी आईएसाई के इशारे पर खालिस्तानी आतंकी हरदीप सिंग निजर की हत्या की गई. अब आप जरा यह देखी कि कैसे एक आतंकी की हत्या को कैनड़ा के प्रधान मंत्री ने भारत के खिलाब खालिस्तानी हत्यार बनाने की कोशिश की है. आईएसाई की खालिस्तानी साज़िश कैनड़ा बना पाकिस्तान. 18 सितंबर को कैनड़ा के पी-म जस्टेन टूडो ने खालिस्तानी नेता हरदीप सिंग निजर की हत्या के आरोग भारतिये एजंट्स पर लगाए. 20 सितंबर को खालिस्तानी नेता गुर्पतवन्थ सिंग पन्नु ने हिंदूओं को कैनड़ा छोडने की धम की दी. 25 सितंबर को खालिस्तानी समर्थकों ने वैंकूवर में भारतिये गुतावास के सामने तिरंगे को फाड़ दिया. लेकिन जिस तरह से भारत सरकार ने कैनड़ा के प्रधान मंत्री के खालिस्तानी बयान पर पलट वार किया है, उससे खालिस्तानी आतंकियों के साथ-साथ कैनड़ा भी बौकला गया है। UN Journal Assembly में भारत की विदेश मंत्री S.J. शंकर के संबोधन के बाद कैनड़ा की तरफ से भी बयान आया है। दी बौब रे की प्रतिक्रिया सामने आई है। UN में कैनड़ा की स्थाई प्रतिनी थी, बौब रे को ऐसा बयान इसलिए देना पड़ा, क्योंकि 26 सितंबर को भारत की विदेश मंत्री जैशंकर ने UN में कैनड़ा और खालिस्तानियों के धज्जियां उड़ा दी थी। सेयुक्त राष्ट्र महार सभा में ऐस जैशंकर ने साफ कहा, वो दिन चले गए जब कुछ देश एजंडा तै करते थे और दूसरे देशों से उसके हिसाब से चलने की उमीद करते थे। विदेश मंत्री जैशंकर ने पलटवार करते हुए ये भी कहा, हलांकि अभी भी कुछ देश ऐसे हैं जो एजंडा को शेप देते हैं और नियमों को गढ़ने की कोशिश करते हैं लेकिन ऐसा हमेशा नहीं चल सकता। अब हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि कैसे भारत सरकार ने एक तरफ कैनडा के व्रधान मंत्री की बूलती बंद कर दी हैं तो वहीं दूसरी तरफ NIA ने साथ राज्यों में 51 जगह पर जबरदस च्छापे मारी करके खालिस्तानियों की कमर तोड़कर रखती हैं। कैनडा भले ही कहे कि वो भारत के आगे जुकेगा नहीं लेकिन भारत ने कैनडा को जुका दिया है। सालों की भीतर अलगावादी ताकतों के चलते काफी हिंसा हुई है। जैशंकर ने यहां तक कहा कि हमने कैनडा से चलने वाले संगटत, अपरात और उसके नित्रत के बारे में काफी जानकारी दी है। प्रत्यरपन की कई रिक्वेस्ट भी पेंडिंग है। कई आतंकवादी निताओं की भी पहचान हुई है। लेकिन खालिस्तानी आतंकियों के वोट बैंक के लालिच में कैनडा आंखे मूंदे बैठा है। जब से भारत में कैनडा के नागरिकों के लिए वीजा सेवा को निलंबित किया है। कैनडा में कोहरा मच गया है। खालिस्तानी आतंकियों और उनके रिष्टेदारों को अब हिंदुस्तान की बहुत याद आने लगी है। हालात ये हो गए हैं कि जो खालिस्तानी आतंकी कैनडा में खुले आम बेखाफ दहाड़े मारते हुए भारत के खिलाफ जहर उगल रहे थे। वो भारत के एक्शन के बाद से भारत के दूतावासों के बहार बहुत कम संख्या में विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। आतंकी पन्नू भले ही हिंदूओं को कैनडा से भगाने की धमकी दे रहा हो। लेकिन हकीकत में भारत में खालिस्तानीयों की अकल ठिकाने लगा दी है। इदर भारत के अंदर साथ राज्यों में NIA ने पचास जगहों पर जबरदस छापे मारी खालिस्तानीयों की संपत्यों पर की हैं। जिससे कैनडा में कोहराम मचा हुआ है। आतंकी और गैंकस्टर गट्चोड के खिलाब NIA की ये बड़ी कारवाई साथ राज्यों में चल रही है। पंजाब के मोका, भटिंडा और फिरोजबुर में NIA ने ताबर तोड छापे मारे हैं। जबकि राजस्थान की तेरा जिलों में भी NIA की रेड चल रही है। हनुमानगर, जुन्जुनो, गंगानगर, जोदपुर, सहित, राजस्थान की तेरा शहरों में NIA की रेड से हड़कम मचा हुआ है। मैं बिल्कुल सेमोट हूँ जैज़एकर से। बड़े साफ सब्सक्राइब का है कि हमने कैनड़ा को हर प्रकार से इंफिमिशन दिये, एक्स्रोडिशन रिक्वेस्ट की हैं। लेकिन उसको कैनड़ा हमेशे ही नजर अंदाज करता रहा है। और अभी समय आ गया कि हम इसको एकसेप्ट नहीं कर सकते। हमारे देश की सोवरिनिटी और इंटेग्रिटी का तरलुक है।